पहला सवाल है, चांद की सतह तक पहुंचने वाला पांचवा मुल्क कौन सा है? रूस, चीन, भारत, जापान। ये चारों ऑप्शन भी बहुत अहम हैं और सही जवाब है जापान। चांद की सतह तक पहुंचने वाला पांचवा मुल्क है जापान। पहला मुल्क है अमेरिका, दूसरा मुल्क है रूस, तीसरा मुल्क है चीन, चौथा मुल्क है भारत और पांचवा मुल्क है जापान। इस तरह से ये पांच मुल्क हैं जो चांद की सतह तक पहुंच पाए हैं। इन पांचों की तरतीब को याद रख लीजिए। बाज़ दफ़ा इम्तिहानात में इनकी तरतीब से मुताल्लिक़ भी सवाल आ जाते हैं। तो तरतीब इस तरह से है, पहला अमेरिका, दूसरा रूस, तीसरा चीन, चौथा भारत और पांचवा जापान। जापान का जो स्पेसक्राफ्ट है उसका नाम है स्लिम, SLIM, यानी smart lander for investigation moon, ये स्पेसक्राफ्ट का नाम है। अगला सवाल है, अयोध्या राम मंदिर की तामीर का चीफ मेमार कौन है? अयोध्या में जो हाल ही में जो राम मंदिर की तामीर हुई है उसका जो चीफ आर्किटेक्ट है, यानी तामीर का जो मेमार है, उसका नाम है चंद्रकांत सोमपुरा। चंद्रकांत सोमपुरा। चंद्रकांत सोमपुरा एक मशहूर फैमिली से इसका ताल्लुक़ है और इसकी फैमिली ने बहुत सारे मनादिर हिंदुस्तान में तामीर करवाए हैं। इनका एक तारीख़ी एक पस मंज़र है। अभी जो मशहूर मंदिर इनकी निगरानी में, इस फैमिली की निगरानी में बने हैं, वो हैं सोमनाथ का मंदिर गुजरात, स्वामी नारायण मंदिर मुंबई, अक्षरधाम मंदिर कॉम्प्लेक्स गुजरात, बिरला मंदिर कोलकाता और अब अयोध्या राम मंदिर, ये भी चंद्रकांत सोमपुरा की निगरानी में बना है। अगला सवाल है, फोर्ब्स की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की मजबूत तरीन करेंसी कौन सी है, यानी किस मुल्क का पैसा सबसे ज़्यादा मजबूत है? बहरीनी दिनार, कुवैती दिनार, यूरो या अमरीकी डॉलर? और सही जवाब है कुवैती दिनार। फोर्ब्स की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की मजबूत तरीन करेंसी है कुवैती दिनार, यानी पहले नंबर पर है कुवैती दिनार, दूसरे नंबर पर है बहरीनी दिनार और तीसरे नंबर पर है ओमानी रियाल। ये तरतीब भी याद रख लीजिए, फर्स्ट कुवैती दिनार, सेकंड बहरीनी दिनार और थर्ड है ओमानी रियाल। ये मजबूत तरीन करेंसी हैं। अगला सवाल है, सोलहवीं मालियाती कमीशन के चेयरमैन कौन हैं?
और इसका सही जवाब है डॉक्टर अरविंद पनागारिया। डॉक्टर अरविंद पनागारिया सोलहवें मालियाती कमीशन के चेयरमैन हैं। ये पहले नीति आयोग के साबिका वाइस चेयरमैन भी रहे हैं। यानी डॉक्टर अरविंद पनागारिया नीति आयोग के एक्स वाइस चेयरमैन भी रहे हैं। हमारा सवाल है, सोलहवीं मालियाती कमीशन के चेयरमैन कौन है? और इसका जवाब है डॉक्टर अरविंद पनागारिया। अगला सवाल है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के 125 फीट ऊंचे कांसे के मुजस्सिमे का इफ्तिताह किस रियासत में हुआ? यानी डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जो 125 फीट ऊंचा कांसे का मुजस्सिमा बना है, वो किस रियासत में उसका इफ्तिताह हुआ? गुजरात, केरला, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? और इसका सही जवाब है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के chief minister Y S Jagan Mohan Reddy ने स्वराज मैदान विजयवाड़ा में इस मुजस्सिमे का इफ्तिताह किया। स्वराज मैदान विजयवाड़ा। और इस मुजस्सिमे का नाम दिया गया है statue of social justice. Statue of social justice इस मुजस्सिमे का नाम है, जो कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर से मंसूब है। 125 फीट ऊंचा यह मुजस्सिमा है। ये वीडियो सिर्फ मेंबर्स के लिए बनाया जा रहा है और मेंबर्स चूँकि बहुत कम रहते हैं Urdu में पढ़ने के लिए, आपसे गुजारिश है कि आप अपने दोस्त अहबाब को भी ARQAM ACADEMY की मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए कहें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अफराद इससे इस्तेफ़ादा कर सकें। पहले ही Urdu में यूट्यूब पर current affairs या general knowledge देखने वाले अफराद बहुत कम होते हैं, इसलिए गुजारिश है कि आप अपने दोस्त अहबाब को ARQAM ACADEMY की मेंबरशिप लेने के लिए राग़िब करें, जो कि बहुत ही मामूली कीमत पर दस्तयाब है। अगला सवाल है, 2024 में किन दो हवाई अड्डों को मुश्तरका तौर पर साल के बेहतरीन हवाई अड्डे से नवाजा गया? दो हवाई अड्डे हैं जिन्हें साल के बेहतरीन हवाई अड्डे के तौर पर नवाजा गया है और सही जवाब है बेंगलोर और दिल्ली। बेंगलोर और दिल्ली के जो दो हवाई अड्डे हैं, इन्हें विंग्स India अवार्ड 2024 के तहत बेहतरीन हवाई अड्डा का अवार्ड दिया गया है। ये जो दो हवाई अड्डे हैं, बेंगलुरु का हवाई अड्डे का नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और दिल्ली का जो हवाई अड्डा है उसका नाम है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इन दो हवाई अड्डों को इनकी बेहतरीन कारकर्दगी के तौर पर बेहतरीन हवाई अड्डे का अवार्ड दिया गया है।
अगला सवाल है, अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के अठहत्तरवें इजलास के सदर कौन हैं जिन्होंने हाल ही में भारत का दौरा किया था? यहाँ पर पहली बात ये कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के जो सदर होते हैं उनकी मियाद एक साल होती है, यानी हर साल ये चेंज होते रहते हैं, इसलिए इनको हर साल रिपीट करते रहना पड़ता है, रिवाइज़ करते रहना पड़ता है, कंफ्यूज ना हो। और सही जवाब है डेनिस फ्रांसिस। डेनिस फ्रांसिस अठहत्तरवें जनरल असम्बली के अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर हैं जिन्होंने हाल ही में भारत का दौरा किया था, डेनिस फ्रांसिस। अगला सवाल है, हाल ही में किताब एक समंदर मेरे अंदर शाये हुई, ये किसकी तहरीर है? एक किताब एक समंदर मेरे अंदर, इस किताब की अहमियत इसलिए भी ज़्यादा अहम है कि इस किताब की रस्म इजरा जो की है दो अहम शख्सियतों ने की है। पहले हैं national security adviser Ajit Doval और दूसरे हैं chief of defence staff general Anil Chauhan. General Anil Chauhan और अजीत डोवल ने इस किताब की रस्म इजरा की है और इस किताब के लिखने वाले हैं संजीव जोशी। संजीव जोशी ने इस किताब को तहरीर किया है। ये किताब दरअसल इनके पचहत्तर नज़मों का मजमुआ है, 75 पोएम्स का ये कलेक्शन है। संजीव जोशी कौन है? संजीव जोशी ब्रह्मोस एरोस्पेस के डिफेंस डिप्टी सीईओ हैं। ब्रह्मोस एरोस्पेस के डिप्टी सीईओ हैं। ये तीन नाम भी डिफेंस से मुताल्लिक़ हैं, Ajit Doval national security adviser, Anil Chauhan chief of defence staff और संजीव जोशी BrahMos aerospace aerospace deputy CEO. हाल ही में जो किताब शाये हुई है एक किताब एक समंदर मेरे अंदर, इसके राइटर हैं संजीव जोशी। अगला सवाल है, आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2024 मर्दों का 10 metre air rifle shooting unit किसने जीता? और इसका सही जवाब है दिव्यान सिंह पनवार। दिव्यान सिंह पनवार ने 10 metre air rifle shooting unit को जीता। आईएसएफ आईएसएसएफ का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, जिसका सदर मुकाम जर्मनी में है, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। और ये जो वर्ल्ड कप हुआ है आईएसएसएफ का 2024 का वर्ल्ड कप, ये काहिरा में हुआ है। और हमारा सही जवाब है दिव्यान सिंह पनवर, जिन्होंने 10 metre air rifle shooting unit जीता है।
अगला सवाल है, हॉकी वीमेंस वर्ल्ड कप का टाइटल किसने जीता है? भारत, पाकिस्तान, नीदरलैंड, जर्मनी। सही जवाब है Netherland. Hockey women's world cup ये जीता है नीदरलैंड ने और रनर रहे यानी दूसरे नंबर पे है भारत। और ये मुकाबला हुआ है मस्कत ओमान में, मस्कत ओमान में। और ये मुकाबला एफ I H यानी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के तहत हुआ है। हाल ही में खला में सबसे ज़्यादा वक्त गुजारने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? Andrew Morgan, Scott Kelly, compatriot Gennady, Oleg Kononenko. और सही जवाब है ओलेग कोनोनेंको। यहाँ पर तीन बातें याद रखनी है। पहली बात यह कि ओलेग कोनोनेंको रूस के खलाबाज हैं जिन्होंने खला में सबसे ज़्यादा वक्त गुजारने का रिकॉर्ड बनाया है। दूसरी बात कि ओलेग कोनोनेंको ने खला में तकरीबन दो साल से ज़्यादा यानी 878 दिन गुजारे हैं। तीसरी बात कि इससे पहले ये रिकॉर्ड जो है वो गेनेडी पेडलका के नाम था, अब ये रिकॉर्ड ओलेग कोनोनेंको कोनोनेंको के नाम है। अगला सवाल है, आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप 2024 का टाइटल किस मुल्क ने जीता है? ऑस्ट्रेलिया, India, पाकिस्तान या अफगानिस्तान? और इसका सही जवाब है ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पर तीन बातें आपको याद रखनी है। पहली बात यह कि आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप 2024 का टाइटल ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। दूसरी बात यह कि ये मुकाबला जो है वो साउथ अफ्रीका में मुनक़िद हुआ है। तीसरी बात कि ऑस्ट्रेलिया ने यह खिताब चार बार जीता है और भारत की ये लगातार फाइनल में तीसरी हार है। यहाँ पर मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहूँगा कि आप सब हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लें, ARQAM ऑनलाइन बुक्स, जहाँ पर हम ऑनलाइन किताबों की ख़रीदारी के लिए वक्तन फ़वक्तन लिंक्स भेजते रहते हैं, जिससे आपको किताबों की ख़रीदारी में सहूलत होगी। ARQAM ऑनलाइन बुक्स, उम्मीद है आप तमाम इस चैनल को ज्वाइन कर लेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अगला सवाल है, भारत में सबसे ज़्यादा बर्फानी चीते कहाँ रहते हैं? लद्दाख, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश या अरुणाचल प्रदेश? और इसका सही जवाब है लद्दाख। भारत में सबसे ज़्यादा बर्फानी चीते यानी स्नो लियोपर्ड ये लद्दाख में रहते हैं। हाल ही में चार साल से जारी सर्वे ख़त्म हुआ है, जिनके मुताबिक भारत में जुमला 718 बर्फानी चीते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा सात चार सौ सतहत्तर बर्फानी चीते लद्दाख में हैं। तो हमारा सही जवाब है कि भारत में सबसे ज़्यादा बर्फानी चीते लद्दाख में हैं।
अगला सवाल है, यकसां सिविल कोड नाफिज करने वाली मुल्क की पहली रियासत कौन सी है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड या Telangana? और इसका सही जवाब है उत्तराखंड। यकसां सिविल कोड नाफिज करने वाली मुल्क की पहली रियासत उत्तराखंड है। अगला सवाल है, कौन सी रियासत इंटरनेट को अपने शहरियों का बुनियादी हक बनाना चाहती है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या Telangana? और इसका सही जवाब है Telangana. Telangana रियासत अपने शहरियों को इंटरनेट बुनियादी हक बनाना चाहती है, जिसके लिए वो एक ए आई सी टी बनाने का मंसूबा रखती है, जिसमें दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियों को Telangana में ए आई सेंटर का ख़याम क़ायम करने का क़ायम करने के लिए उन्हें मदऊ करना चाहती है और साथ ही इंटरनेट को अपने तमाम शहरियों तक पहुंचाने के लिए उसको बुनियादी हक बनाना चाहती है, जिसके लिए Telangana हुकूमत पेशरफ्त कर चुकी है। अगला सवाल है, हिंदुस्तान के पहले digital national museum of epigraphy का इफ्तिताह कहाँ पर हुआ? Digital national museum of epigraphy, Hyderabad, Bengaluru, Lucknow या बनारस? एपिग्राफी ये मुताला होता है तारीख़ी कुतुबात और तहरीरों का, यानी तारीख़ी कुतुबात और तहरीरों का मुताला एपिग्राफी कहलाता है, जिसका एक नेशनल म्यूज़ियम बनाया गया है और ये बनाया गया है हैदराबाद में। तो सही जवाब है कि हिंदुस्तान का पहला digital national museum of epigraphy Hyderabad में बनाया गया है। हैदराबाद में कहाँ बनाया गया? ये बनाया गया है सालारजंग म्यूज़ियम में। अगला सवाल है, Telangana पुलिस की जानिब से बच्चों को मजदूरी से बचाने का कौन सा मिशन शुरू किया गया? Operation lotus, operation smile X, operation save child या ऑपरेशन स्कूल? और सही जवाब है operation smile X. Telangana police हर साल एक मुकर्ररा तारीख में ऑपरेशन स्माइल एक्स चलाती है, जिसमें बच्चों को मजदूरी से बचाया जाता है। अगला सवाल है, भारत रत्ना कर्पूरी ठाकुर किस शोबे से वाबस्ता थे? सियासत, फिल्म इंडस्ट्री, शोबे तालीम या साइंटिस्ट थे ये? इस दफ़ा भारत रत्ना पांच अफराद को दिया गया है। पहले हैं एल के आडवाणी, वो सातवें नायब वज़ीर आज़म थे। दूसरे हैं पी वी नरसिम्हा राव, वो नौवें साबिक़ा वज़ीर आज़म थे।
तीसरे हैं चरण सिंह, वो पांचवें वज़ीर आज़म थे जिन्हें भारत के किसानों के चैंपियन भी कहा जाता है। चौथे हैं एम एस स्वामीनाथन, जिन्हें भारत के सब्ज़ इनकलाब के बानी कहा जाता है। और पांचवें हैं कर्पूरी ठाकुर, जो कि दो दफ़ा बिहार के चीफ मिनिस्टर थे। इस दफ़ा इन पांच अफराद को अवार्ड दिया गया है। हमारा सवाल है, भारत रत्न कर्पूरी ठाकुर किस शोबे से वाबस्ता थे? और इसका सही जवाब है सियासत से। उम्मीद है आप तमाम ने Telegram Channel को ज्वाइन कर लिया होगा। अगला सवाल है, बिहू फेस्टिवल किस रियासत में मनाया जाता है? केरला, गोवा, Telangana या आसाम? बिहू फेस्टिवल अक्सर current affairs के ज़ुमरे में और general knowledge के ज़ुमरे में ये सवाल पूछा जाता है। बहुत मशहूर फेस्टिवल है और ये फेस्टिवल मनाया जाता है आसाम में। बिहू फेस्टिवल आसाम में मनाया जाता है। अगला सवाल है, टाटा ट्रस्ट के ज़रिए हिंदुस्तान का पहला जदीद तरीन छोटे जानवरों का अस्पताल कहाँ शुरू किया गया? दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु या हैदराबाद? और इसका सही जवाब है मुंबई। टाटा ट्रस्ट के ज़रिए हिंदुस्तान का पहला जदीद तरीन छोटे जानवरों का अस्पताल मुंबई में शुरू किया गया। कौन सा मुल्क क्वाड अलायंस का हिस्सा नहीं है? चार ऑप्शन हैं, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, India और जापान। क्वाड अलायंस दरअसल चार ममालिक का एक ग्रुप है जो कि इंडो पैसिफिक यानी बहर हिंद और बहरुल काहिल के इलाके में आपस में ये एक दूसरे का तआवुन करते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं। ये मदद सिक्योरिटी सिक्योरिटी की मालूमात है या इकनॉमिकल डेवलपमेंट है या जोग्राफिकल या पॉलिटिकल इस्तेहकाम है, इस तरह के ये आपस में एक दूसरे के एक दूसरे से मालूमात को शेयर करते हैं। ख़ासकर सिक्योरिटी से मुताल्लिक़ एक दूसरे से ये लोग टच में रहते हैं। ये चार ममालिक का ग्रुप है। एक है United States of America USA, दूसरा है ऑस्ट्रेलिया, तीसरा है India और चौथा है जापान। सवाल है कौन सा मुल्क क्वाड अलायंस का हिस्सा नहीं है? और इसका सही जवाब है फ्रांस, क्योंकि चार ममालिक में यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, India और जापान है, इसलिए सही जवाब है फ्रांस, जो कि क्वाड अलायंस का हिस्सा नहीं है। आपसे गुजारिश है कि आप हमारे Telegram Channel को ज़रूर ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
अगला सवाल है, कौन सा मुल्क हाल ही में इंटरनेशनल सोलार अलायंस का नया रुकन बना है? माल्टा, इटली, कतर या सऊदी अरब? इंटरनेशनल सोलार अलायंस जो कि 2015 में क़ायम हुआ और इसका सदर मुकाम है गुरुग्राम, India. हाल ही में एक मुल्क जो कि एक सौ उन्नीसवां मुल्क है, इस ग्रुप में शामिल हुआ है। इंटरनेशनल सोलार अलायंस के ग्रुप में शामिल हुआ है और उस ग्रुप का नाम है माल्टा। माल्टा और ये एक सौ उन्नीसवां रुकन बना है। कमेंट में माल्टा के सदर मुकाम अगर आप जानते हो तो ज़रूर। सवाल है, हाल ही में किस रियासत में कोमुरावेली रेलवे स्टेशन का संग बुनियाद रखा गया? कोमुरावेली रेलवे स्टेशन का संग बुनियाद कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या Telangana? और इसका सही जवाब है Telangana. Telangana में कोमरावेली रेलवे स्टेशन का संग बुनियाद रखा गया जो कि डिस्ट्रिक्ट सिद्दीपेट में है। कोमरावेली गांव दरअसल कोमरावेली मल्लिकार्जुन स्वामी की मंदिर के लिए मशहूर है। अगला सवाल है, सम्मक्का सारलम्मा जातरा कबायली त्यौहार किस रियासत में मनाया जाता है? सम्मक्का सारलम्मा जातरा उड़ीसा, कर्नाटक, Telangana या आसाम? सही जवाब है Telangana. सम्मक्का सारलम्मा जातरा Telangana में मनाया जाता है। ये पूरे एशिया में सबसे बड़ा कबायली त्यौहार है। कबायलों का त्यौहार सबसे बड़ा है एशिया का। और सम्मक्का सारलम्मा जो जातरा होता है वो मेडाराम गांव में होता है और ये माँ बेटी यानी सम्मक्का सारलम्मा इन दोनों का काकतीय राजा प्रताप रुद्रा देवा के ख़िलाफ़ जद्दोजहद के की अलामत के तौर पर इनको जाना जाता है। यानी काकतीय राजा प्रताप रुद्रा देवा ने जब कोया कबीले पर, ये सम्मक्का सारलम्मा जो है वो कोया कबीले से ताल्लुक़ रखती हैं, जब इनके कबीले पर टैक्स आयद किया तो इस कबीले ने उस टैक्स की आ, के ख़िलाफ़ जद्दोजहद की, जंग की, जिसमें सम्मक्का सारलम्मा ने भी हिस्सा लिया। इस तरह से ये इन दोनों को याद किया जाता है। अगला सवाल है, हिंदुस्तान का सबसे तवील केबल पर मुनहसिर पुल कौन सा है? केबल पर मुनहसिर पुल अटल सेतु, सुदर्शन पुल, हावड़ा सेतु या पंबन सेतु? सही जवाब है सुदर्शन सेतु। भारत का सबसे तवील केबल केबल पर मुनहसिर पुल सुदर्शन सेतु है। ये कहाँ पर है? ये बहर अरब में गुजरात में वाक़ है और इसकी लंबाई है दो अशारिया तीन दो किलोमीटर और ये ओखा और बेट द्वारका दोनों को जोड़ता है और इस पुल का इफ्तिताह वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने किया है।
अगला सवाल है, हस्ब ज़ैल किस रियासत का पहला रेलवे स्टेशन का इफ्तिताह हुआ? सिक्किम, गोवा, केरला या जम्मू कश्मीर? सही जवाब है सिक्किम। सिक्किम के पहले रेलवे स्टेशन का इफ्तिताह हुआ है और उस रेलवे स्टेशन का नाम है रंगपो, रंगपो, और इसका इफ्तिताह भी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने किया है। अगला सवाल है, हाल ही में ख़बरों में नज़र आने वाले स्टैचू ऑफ यूनिटी किस दरिया के किनारे वाक़ है? तापी, साबरमती, माही या नर्मदा? स्टैचू ऑफ यूनिटी ये किस दरिया के किनारे वाक़ है? ये ख़बरों में क्यों आया? क्योंकि हाल ही में वहाँ पर मुख्तलिफ़ इलाक़ों से आने वाले परिंदों के परिंदों की वजह से ये ख़बरों में आया। और इस स्टैचू ऑफ यूनिटी के बाजू में ही एक ज़ूलॉजिकल पार्क है जहाँ पर इन परिंदों का आना जाना लगा रहता है, जिसकी वजह से ये हाल ही में ख़बरों में रहा। ऐसे परिंदे आए जो नादिर परिंदे थे, वो भी वहाँ पर आए थे। ये किस दरिया के किनारे वाक़ है? सही जवाब है नर्मदा। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है दरियाए नर्मदा के किनारे वाक़ है। ये जो मुजस्सिमा है ये सरदार वल्लभ भाई पटेल का मुजस्सिमा है, आयरन मैन ऑफ India, और ये मुजस्सिमा है एक सौ बयासी मीटर ऊंचा और जिसको तामीर किया है लार्सन एंड टर्बो कंपनी ने, और इसको जो डिज़ाइन किया है वो है राम वी सुतर। राम वी सुतर ने इसको डिज़ाइन किया है। अगला सवाल है, हिंदुस्तान का पहला स्किल India सेंटर का इफ्तिताह कहाँ हुआ? हिंदुस्तान का पहला स्किल India सेंटर का इफ्तिताह ये हुआ है संबलपुर में, और संबलपुर है उड़ीसा में। अट्ठा अट्ठावनवें ज्ञानपीठ अवार्ड किसको दिया गया? अट्ठावनवें ज्ञानपीठ अवार्ड किसको दिया गया? जगतगुरु राम भद्रा भद्राचार्य, गुलजार, अमिताभ भट्टाचार्य या ए और बी दोनों? सही जवाब है ए और बी दोनों, यानी अट्ठावनवा ज्ञानपीठ अवार्ड दो लोगों को दिया गया, एक है जगतगुरु भद्राचार्य, दूसरा है गुलजार। जगतगुरु भद्राचार्य संस्कृत स्कॉलर हैं और तुलसी पीठ जो कि चित्राकोट में है उसके बानी हैं। वहीं पर गुलजार Urdu के शायर हैं और गुलजार का असली नाम है संपूर्णा सिंह कलरा, संपूर्णा सिंह कलरा। तो इस दफ़ा ये अवार्ड यानी ज्ञानपीठ अवार्ड जगत गुरु राम भद्राचार्य और गुलजार को दिया गया है। अगला सवाल है, बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में किस मुल्क की ख़वातीन ने ख़वातीन टीम ने गोल्ड मेडल जीता है? India, चीन, जापान या फिलीपाइन? और इसका सही जवाब है India. India ने बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है और ये पहली दफ़ा हुआ है।
अगला सवाल है, चौथे खेलो India सरमाई खेल कहाँ मुनक़िद हुए हैं? शिमला, गुलमर्ग, ऊटी या हैदराबाद? और इसका सही जवाब है गुलमर्ग। चौथे खेलो India सरमाई खेल गुलमर्ग में मुनक़िद हुए हैं। अगला सवाल है, तीन रोज़ा बैनुल अक़वामी गीता महोत्सव कहाँ मुनक़िद किया गया? दुबई, कोलंबो, कराची या खटमंडू? और इसका सही जवाब है कोलंबो। तीन रोज़ा बैनुल अक़वामी गीता महोत्सव कोलंबो में मुनक़िद हुआ। अगला सवाल है, दादा साहब फाल्के अवार्ड 2024 में बेहतरीन अदाकार का अवार्ड किसने जीता है? शाहरुख खान, आमिर खान, सलमान खान या सैफ अली खान? और इसका सही जवाब है शाहरुख खान। दादा साहब फाल्के अवार्ड 2024 में बेहतरीन अदाकार का अवार्ड जीता है शाहरुख खान ने। और फिल्म है जवान। जवान फिल्म में शाहरुख खान की अदाकारी के लिए बेहतरीन अदाकार का अवार्ड दादा साहब फाल्के अवार्ड 2024 शाहरुख खान को दिया गया। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे Telegram Channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में इस वीडियो के बारे में ज़रूर लिखें। नाटो का बत्तीसवां मेंबर कौन बना है? फिनलैंड, स्वीडन, भारत या बांग्लादेश? और इसका सही जवाब है स्वीडन। नाटो का बत्तीसवां मेंबर स्वीडन बना है। नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये दरअसल नॉर्थ अमेरिका और यूरोप के ममालिक का एक ग्रुप है जो कि आपस में सिक्योरिटी एक दूसरे की हिफाजत के लिए एक ग्रुप बनाया गया है। इसका क़याम उन्नीस सौ उनचास में हुआ, जो कि वाशिंग वाशिंगटन ट्रीटी कहलाता है। और नाटो का जो सदर मुकाम है वो ब्रसेल्स, बेल्जियम में है। नाटो के मौजूदा सेक्रेटरी जनरल हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग। जेंस स्टोल्टेनबर्ग नाटो के मौजूदा सेक्रेटरी जनरल हैं। बत्तीसवां मुल्क बना है स्वीडन नाटो का और इकतीसवां मुल्क बना है फिनलैंड। नाटो का रशिया और यूक्रेन की जंग से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। इसको भी आप इस पस मंज़र में याद कीजिए कि रूस ने यूक्रेन पर हमला क्यों किया था। अगर आपको मालूम है तो कमेंट में लिखकर बताएं।
अगला सवाल है, दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहाँ लगाई गई? उज्जैन, वरंगल, अहमदाबाद या अमरावती? और इसका सही जवाब है उज्जैन। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी उज्जैन में बनाई गई। इस वैदिक घड़ी को विक्रमादित्य वैदिक क्लॉक भी कहा जाता है। ये क़दीम भारत की रिवायत पंचांग के मुताबिक वक्त बताती है, जिसमें सितारों की गर्दिश, पेशनगोई, एस्ट्रोलॉजी, मुहूर्त वगैरह के बारे में बताया जाता है। ये घड़ी उज्जैन के जंतर मंतर में पचासी फीट ऊंचे टावर पर नस्ब किया गया है और ये घड़ी ग्रीनविच टाइम और इंडियन टाइम दोनों को इंडिकेट करती है। इस घड़ी का दौरानिया तीस घंटे का होता है और हर घंटे में अड़तालीस मिनट होते हैं, यानी एक दिन तीस घंटे का ये घड़ी बताती है। ये घड़ी दरअसल सूरज के तुलू होने से फिर अगले सूरज के तुलू होने का वक्त बताती है। इस घड़ी को लखनऊ का एक इदारा आरोहन ने तैयार किया है। क्योंकि ये दुनिया की पहली वैदिक घड़ी है, इसलिए इसकी तफसील भी याद रहना ज़रूरी है। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी उज्जैन मध्य प्रदेश में लगाई गई। अगला सवाल है, जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर मुंबई में मुनक़िदा इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड मुकाबला किसने जीता? क्रिस्टीना फिस फिस्कोवा, यास्मीना जैतून, करोलिना क्रिस्टन राइट। और इसका सही जवाब है क्रिस्टेना क्रिस्टीना पिस्कोवा इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड मुकाबला जीता है। और यह मुकाबला हुआ था मुंबई में। मुंबई में जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में यह मुकाबला हुआ था। अगला सवाल है, हस्ब ज़ैल में ये Telangana का जीआई हासिल करदा प्रोडक्ट है। जीआई यानी जोग्राफिकल इंडिकेशन टैग हासिल करदा प्रोडक्ट है Telangana का। पहला है दशहरी मैंगो, दूसरा है लाख बैंगल्स, तीसरा है ईरानी टी, चौथा है उस्मानिया बिस्किट। और इसका सही जवाब है लाख बैंगल्स। लाख बैंगल्स यानी लाख के जो चूड़ियाँ होती हैं उसको जोग्राफिकल इंडिकेशन मिला है और यह Telangana का सत्रहवां जीआई टैग हासिल करदा प्रोडक्ट है, जो कि लाड़ बाज़ार में बहुत ज़्यादा ये चूड़ियाँ मिलते हैं, लाख की चूड़ियाँ। जीआई की जो शुरुआत हुई है वो 15 सितंबर 2003 से हुई है और जीआई फर्स्ट जो प्रोडक्ट जिसको जीआई टैग दिया गया वो दार्जिलिंग टी है। और जोग्राफिकल इंडिकेशन का जो सदर मुकाम है वो चेन्नई में है और अब तक Telangana में सत्रह प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है और सत्रहवां जो है सत्रहवां जो है वो लैक बैंगल्स है।
जीआई टैग दरअसल किसी मखसूस जोग्राफियाई इलाके की अशिया की अशिया की शनाख्त के लिए ये शुरू किया गया है, किसी मखसूस जोग्राफियाई इलाके की अशिया की शनाख्त के लिए। तो हमारा सवाल है कि Telangana का जीआई हासिल करदा प्रोडक्ट लाख बैंगल्स है। ARQAM ACADEMY से इस्तिफ़ादा करने वाले अभी बयालीस फ़ीसद अफराद ऐसे हैं जो इस्तिफ़ादा तो कर रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। आप सबसे गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Urdu में एजुकेशनल कंटेंट तैयार करना और चैनल को ग्रो करना बहुत मुश्किल होता है। ये सब आप लोगों के सपोर्ट से ही मुमकिन है, इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हर वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगला सवाल है, भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का इफ्तिताह कहाँ हुआ? चेन्नई, मुंबई, हैदराबाद या पटना? और इसका सही जवाब है पटना। भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर का का इफ्तिताह पटना में हुआ। पटना में ये इफ्तिताह चीफ मिनिस्टर बिहार नीतीश कुमार ने किया। और भारत में सिर्फ एक ही डॉल्फिन सेंचुरी है और वो भागलपुर में है, जिसको विक्रमशिला गंगाटिक डॉल्फिन सेंचुरी कहा जाता है। ये भारत का इकलौता डॉल्फिन सेंचुरी है। और हमारा जो नेशनल एक्वाटिक एनिमल है, नेशनल एक्वाटिक एनिमल, वो भी द गंगाटिक रिवर डॉल्फिन है। गंगाटिक रिवर डॉल्फिन जो है नेशनल एक्वाटिक एनिमल है, जिसको 2009 में डिक्लेयर किया गया। सवाल, पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ है? जवाब है पटना में। किस दरिया से भारत की पहली ज़ेर दरिया मेट्रो टनल बनाई गई? ताप्ती, नर्मदा, ब्रह्मपुत्रा, हुगली। और इसका सही जवाब है हुगली। हुगली दरिया में से मेट्रो टनल बनाई गई, यानी दरिया के नीचे से अब मेट्रो गुजरेगी। वो दरिया है हुगली। और हुगली दरिया कमेंट में लिखकर बताएं कि किस शहर से गुजरती है। किस टीम ने रणजी ट्रॉफी 2024 जीता है? मुंबई, विदर्भा, आंध्रा या तमिलनाडु? और इसका सही जवाब है मुंबई। मुंबई ने रणजी ट्रॉफी 2024 जीता है। विनर मुंबई रही है और रनर टीम है विदर्भा। और ये जो फाइनल मुकाबला हुआ है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में।
मुंबई ने मुंबई ने रणजी ट्रॉफी 2024 ट्रॉफी जीती है। सवाल है, किस टाइगर रिजर्व में सबसे ज़्यादा चीते हैं? यहाँ पर चीते से मुराद लियोपर्ड को लें, क्योंकि लियोपर्ड और चीता में फ़र्क होता है। और ये जो चीता है वो ख़ास India की नस्ल का है, जिसको India's लियोपर्ड भी कहा जाता है और पैंथर्स भी कहा जाता है। ये कहाँ पर सबसे ज़्यादा है? बंदीपुर कर्नाटक में, या पन्ना मध्य प्रदेश में, या नागार्जुना सागर आंध्र प्रदेश में, या सतपुरा मध्य प्रदेश में? और इसका सही जवाब है नागार्जुना सागर श्रीशैलम में सबसे ज़्यादा ये लियोपर्ड, India's लियोपर्ड, India के जो लियोपर्ड हैं वो सबसे ज़्यादा रहते हैं। और सबसे ज़्यादा लियोपर्ड अगर रियासत के हिसाब से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा वो मध्य प्रदेश में है। अगला सवाल है, मिसाइल अग्नि फाइव का कामयाब तजुर्बा कहाँ किया गया? Satish Dhawan space centre, Vikram Sarabhai space centre, जजीरा अब्दुल कलाम या चांदीपुर? और इसका सही जवाब है जजीरा अब्दुल कलाम। अग्नि फाइव का कामयाब तजुर्बा जजीरा अब्दुल कलाम में किया गया। ये मिसाइल के तैयार करता है डीआरडीओ और इस टेस्ट का नाम रखा गया है मिशन दिव्यास्त्रा। और ये अग्नि मिसाइल, अग्नि फाइव मिसाइल का जो तजुर्बा किया गया है वो जजीरा अब्दुल कलाम में किया गया है। ये जजीरा उड़ीसा के साहिल पर वाक़ है। अगला सवाल है, साहित्य अकेडमी अवार्ड 2023 किसको दिया गया? राम भद्राचार्य और गुलजार, नीलम गौर और संजीव, पंकज कुमार चटर्जी या शाहरुख खान। ये चार ऑप्शन भी बहुत अहम हैं। चारों को भी किसी ना किसी फील्ड में इनाम मिला है और ये current affairs 2024 के नाम है चार भी। हमारा सवाल है, साहित्य अकेडमी अवार्ड 2023 किसको दिया गया? और इसका सही जवाब है नीलम गौर और संजीव, इन दोनों को ये अवार्ड दिया गया। नीलम सरन गौर जो कि एक इंग्लिश आथर हैं, इनकी एक किताब है रिक्वियम इन रागा जानकी, इस पर इन्हें यह अवार्ड दिया गया। संजीव जो हैं वो हिंदी नावलिस्ट हैं, इनकी नावल मुझे पहचानो के लिए ये अवार्ड दिया गया। Telangana में वाहिद जियो हेरिटेज साइट के तौर पर पहचाने जाने वाले अर्ज़ियाती मुआजिज़े का क्या नाम है? Pandavula Gutta, rock garden, Tirupati hills या अनंतगिरी हिल्स? और इसका सही जवाब है पांडवुला गुट्टा। Telangana में वाहिद जियो हेरिटेज साइट है वो है पांडवुला गुट्टा।
सतहत्तरवें कौमी football championship Santosh trophy final का फातेह कौन है? गोवा, सर्विसेज, अरुणाचल प्रदेश या आसाम? और सही जवाब है सर्विसेज। सतहत्तरवें कौमी फुटबॉल चैंपियनशिप का फातेह सर्विसेज है। संतोष ट्रॉफी का फातेह सर्विसेज है। ARQAM ACADEMY से इस्तिफ़ादा करने वाले अभी बयालीस फ़ीसद अफराद ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। उनसे ख्वाहिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Urdu में current affairs का मवाद जमा करना, तैयार करना, फिर रिकॉर्ड करना, एडिट करना और उसको मुफ्त में फ़राहम करना, इन सब कामों के लिए मेहनत लगती है, घंटों की मेहनत लगती है। बदले में सिर्फ आपसे एक ही गुजारिश रहती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगला सवाल है, स्टेशन शिव शक्ति किस मिशन की लैंडिंग साइट का नाम है? चंद्रयान वन, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री या मंगलयान? और इसका सही जवाब है Chandrayaan three. Station Shiv Shakti Chandrayaan three mission की लैंडिंग साइट का नाम है। अगला सवाल है, सरस्वती सम्मान 2023 के लिए कौन मुंतखब हुए हैं? प्रभास वर्मा, गुलजार, रामभद्राचार्य या नीलम गौर? ये चारों भी मुख्तलिफ इनामात हासिल करदा अफराद के नाम हैं और सही जवाब है प्रभास वर्मा। सरस्वती सम्मान 2023 के लिए प्रभास वर्मा मुंतखब हुए हैं। अगला सवाल है, भारत की तरफ से अपने शहरियों को हैती से डो, डोमिनिकन रिपब्लिक निकालने के लिए शुरू किए गए ऑपरेशन का क्या नाम है? Operation Indravati, operation Ganga, operation Polo, operation blue star. और इसका सही जवाब है ऑपरेशन इंद्रावती। भारत की तरफ से अपने शहरियों को मुल्क हैती से निकालकर डोमिनिकन रिपब्लिक को लाया गया और इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन इंद्रावती। अगला सवाल है, ओलंपिक गेम्स 2024 कहाँ मुनक़िद हो रहे हैं? भारत में, रूस में, फ्रांस में या चीन में? और इसका सही जवाब है फ्रांस। ओलंपिक गेम्स 2024 फ्रांस में मुनक़िद हो रहे हैं।
अगला सवाल है, इसरो ने दोबारा काबिल इस्तेमाल लॉन्च गाड़ी रीयूजेबल लॉन्चिंग व्हीकल के लैंडिंग मिशन का कामयाब तजुर्बा किया है, उसको क्या कहते हैं? पुष्पक, सार्थक, विक्रम या अक्षयान? और इसका सही जवाब है पुष्पक। इसरो ने दोबारा काबिल इस्तेमाल लॉन्चिंग गाड़ी यानी रीयूजेबल लॉन्चिंग व्हीकल की लैंडिंग का जो कामयाब तजुर्बा किया है उसको पुष्पक कहा जाता है। अगला सवाल है, पेरिस ओलंपिक्स 2024 में हिंदुस्तान के परचम बरदार के तौर पर किसे मुंतखब किया गया? विराट कोहली, नीरज चोपड़ा, शरद कमाल या सचिन तेंदुलकर? और इसका सही जवाब है शरद कमाल। पेरिस ओलंपिक्स 2024 में हिंदुस्तान के परचम को शरद कमाल थामेंगे। अगला सवाल है, हाल ही में खबरों में रहा इटरनाग्राम इटरनाग्राम वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी किस रियासत में है? कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु या Telangana? और इसका सही जवाब है Telangana. हाल ही में खबरों में रहा एटर्नाग्राम वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी Telangana में है, चूँकि इस जंगल में आग लगी थी जिसकी वजह से खबरों में रहा। अगला सवाल है, किस रियासत में हाल ही में कल्याण कल्याणा चालुक्य ख़ानदान का 900 साल क़दीम कन्नड़ा ज़बान में कुतबा मिला? कर्नाटक में, Telangana में, तमिलनाडु में या केरला में? और इसका सही जवाब है Telangana में। हाल ही में Telangana में कल्याणा चालुक्य ख़ानदान का 900 साल क़दीम कन्नड़ा ज़बान में कुतबा मिला। अगला सवाल है, दुनिया का सबसे आलूदा शहर बेगूसराय किस रियासत में है? कर्नाटक, Telangana, बिहार या केरला? और इसका सही जवाब है बिहार। दुनिया का सबसे आलूदा शहर हाल ही में जो रिपोर्टिंग आई है, इंडेक्स आया है, उसके मुताबिक बेगूसराय दुनिया का सबसे आलूदा शहर है और ये बिहार में है। वहीं पर सदर मुकाम, किसी मुल्क का सदर मुकाम सबसे आलूदा कौन सा है, ये अगर आपको मालूम हो तो कमेंट में ज़रूर लिखें।
है, चांद की सतह तक पहुंचने वाला पांचवा मुल्क कौन सा है? रूस, चीन, भारत, जापान। ये चारों ऑप्शन भी बहुत अहम हैं।
और सही जवाब है जापान। चांद की सतह तक पहुंचने वाला पांचवा मुल्क है जापान। पहला मुल्क है अमेरिका, दूसरा मुल्क है रूस, तीसरा मुल्क है चीन, चौथा मुल्क है भारत और पांचवा मुल्क है जापान। इस तरह से ये पांच मुल्क हैं जो चांद की सतह तक पहुंच पाए हैं। इन पांचों की तरतीब को याद रख लीजिए। बाज़ दफ़ा इम्तिहानात में इनकी तरतीब से मुताल्लिक़ भी सवाल आ जाते हैं। तो तरतीब इस तरह से है, पहला अमेरिका, दूसरा रूस, तीसरा चीन, चौथा भारत और पांचवा जापान। जापान का जो स्पेसक्राफ्ट है उसका नाम है स्लिम, एस एल I am, यानी smart lander for investigation moon, ये स्पेसक्राफ्ट का नाम है। अगला सवाल है, अयोध्या राम मंदिर की तामीर का चीफ मेमार कौन है? अयोध्या में जो हाल ही में जो राम मंदिर की तामीर हुई है उसका जो चीफ आर्किटेक्ट है यानी तामीर का जो मेमार है उसका नाम है चंद्रकांत सोमपुरा। चंद्रकांत सोमपुरा। चंद्रकांत सोमपुरा एक मशहूर फैमिली से इसका ताल्लुक़ है और इसकी फैमिली ने बहुत सारे मनादिर हिंदुस्तान में तामीर करवाए हैं। इनका एक तारीख़ी एक पस मंज़र है। अभी जो मशहूर मंदिर इनकी निगरानी में, इस फैमिली की निगरानी में बने हैं वो हैं सोमनाथ का मंदिर गुजरात, स्वामी नारायण मंदिर मुंबई, अक्षरधाम मंदिर कॉम्प्लेक्स गुजरात, बिरला मंदिर कोलकाता और अब अयोध्या राम मंदिर ये भी चंद्रकांत सोमपुरा की निगरानी में बना है। अगला सवाल है, फोर्ब्स की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की मजबूत तरीन करेंसी कौन सी है, यानी किस मुल्क का पैसा सबसे ज़्यादा मजबूत है? बहरीनी दिनार, कुवैती दिनार, यूरो या अमरीकी डॉलर? और सही जवाब है कुवैती दिनार। फोर्ब्स की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया की मजबूत तरीन करेंसी है कुवैती दिनार, यानी पहले नंबर पर है कुवैती दिनार, दूसरे नंबर पर है बहरीनी दिनार और तीसरे नंबर पर है ओमानी रियाल। ये तरतीब भी याद रख लीजिए, फर्स्ट कुवैती दिनार, सेकंड बहरीनी दिनार और थर्ड है ओमानी रियाल। ये मजबूत तरीन करेंसी हैं। इस वीडियो के साथ मेंबर्स के लिए जमात शशुम समाजलिम का मुकम्मल वीडियो है और साथ ही पेपर वन के लिए मुकम्मल ई वी एस भी है, उस वीडियो से भी इस्तिफ़ादा करें जो कि सिर्फ मेंबर्स के लिए है। अगला सवाल है, सोलहवीं मालियाती कमीशन के चेयरमैन कौन हैं?
और इसका सही जवाब है डॉक्टर अरविंद पनागारिया। डॉक्टर अरविंद पनागारिया सोलहवें मालियाती कमीशन के चेयरमैन हैं। ये पहले नीति आयोग के साबिका वाइस चेयरमैन भी रहे हैं। यानी डॉक्टर अरविंद पनागारिया नीति आयोग के एक्स वाइस चेयरमैन भी रहे हैं। हमारा सवाल है, सोलहवीं मालियाती कमीशन के चेयरमैन कौन है? और इसका जवाब है डॉक्टर अरविंद पनागारिया। अगला सवाल है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के 125 फीट ऊंचे कांसे के मुजस्सिमे का इफ्तिताह किस रियासत में हुआ? यानी डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जो 125 फीट ऊंचा कांसे का मुजस्सिमा बना है, वो किस रियासत में उसका इफ्तिताह हुआ? गुजरात, केरला, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? और इसका सही जवाब है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के chief minister Y S Jagan Mohan Reddy ने स्वराज मैदान विजयवाड़ा में इस मुजस्सिमे का इफ्तिताह किया। स्वराज मैदान विजयवाड़ा। और इस मुजस्सिमे का नाम दिया गया है statue of social justice. Statue of social justice इस मुजस्सिमे का नाम है, जो कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर से मंसूब है। 125 फीट ऊंचा यह मुजस्सिमा है। ये वीडियो सिर्फ मेंबर्स के लिए बनाया जा रहा है और मेंबर्स चूँकि बहुत कम रहते हैं Urdu में पढ़ने के लिए, आपसे गुजारिश है कि आप अपने दोस्त अहबाब को भी ARQAM ACADEMY की मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए कहें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अफराद इससे इस्तेफ़ादा कर सकें। पहले ही Urdu में यूट्यूब पर current affairs या general knowledge देखने वाले अफराद बहुत कम होते हैं, इसलिए गुजारिश है कि आप अपने दोस्त अहबाब को ARQAM ACADEMY की मेंबरशिप लेने के लिए राग़िब करें, जो कि बहुत ही मामूली कीमत पर दस्तयाब है। अगला सवाल है, 2024 में किन दो हवाई अड्डों को मुश्तरका तौर पर साल के बेहतरीन हवाई अड्डे से नवाजा गया? दो हवाई अड्डे हैं जिन्हें साल के बेहतरीन हवाई अड्डे के तौर पर नवाजा गया है और सही जवाब है बेंगलोर और दिल्ली। बेंगलोर और दिल्ली के जो दो हवाई अड्डे हैं, इन्हें विंग्स India अवार्ड 2024 के तहत बेहतरीन हवाई अड्डा का अवार्ड दिया गया है। ये जो दो हवाई अड्डे हैं, बेंगलुरु का हवाई अड्डे का नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और दिल्ली का जो हवाई अड्डा है उसका नाम है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इन दो हवाई अड्डों को इनकी बेहतरीन कारकर्दगी के तौर पर बेहतरीन हवाई अड्डे का अवार्ड दिया गया है।
अगला सवाल है, अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के अठहत्तरवें इजलास के सदर कौन हैं जिन्होंने हाल ही में भारत का दौरा किया था? यहाँ पर पहली बात ये कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के जो सदर होते हैं उनकी मियाद एक साल होती है, यानी हर साल ये चेंज होते रहते हैं, इसलिए इनको हर साल रिपीट करते रहना पड़ता है, रिवाइज़ करते रहना पड़ता है, कंफ्यूज ना हो। और सही जवाब है डेनिस फ्रांसिस। डेनिस फ्रांसिस अठहत्तरवें जनरल असम्बली के अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सदर हैं जिन्होंने हाल ही में भारत का दौरा किया था, डेनिस फ्रांसिस। अगला सवाल है, हाल ही में किताब एक समंदर मेरे अंदर शाये हुई, ये किसकी तहरीर है? एक किताब एक समंदर मेरे अंदर, इस किताब की अहमियत इसलिए भी ज़्यादा अहम है कि इस किताब की रस्म इजरा जो की है दो अहम शख्सियतों ने की है। पहले हैं national security adviser Ajit Doval और दूसरे हैं chief of defence staff general Anil Chauhan. General Anil Chauhan और अजीत डोवल ने इस किताब की रस्म इजरा की है और इस किताब के लिखने वाले हैं संजीव जोशी। संजीव जोशी ने इस किताब को तहरीर किया है। ये किताब दरअसल इनके पचहत्तर नज़मों का मजमुआ है, 75 पोएम्स का ये कलेक्शन है। संजीव जोशी कौन है? संजीव जोशी ब्रह्मोस एरोस्पेस के डिफेंस डिप्टी सीईओ हैं। ब्रह्मोस एरोस्पेस के डिप्टी सीईओ हैं। ये तीन नाम भी डिफेंस से मुताल्लिक़ हैं, Ajit Doval national security adviser, Anil Chauhan chief of defence staff और संजीव जोशी BrahMos aerospace aerospace deputy CEO. हाल ही में जो किताब शाये हुई है एक किताब एक समंदर मेरे अंदर, इसके राइटर हैं संजीव जोशी। अगला सवाल है, आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2024 मर्दों का 10 metre air rifle shooting unit किसने जीता? और इसका सही जवाब है दिव्यान सिंह पनवार। दिव्यान सिंह पनवार ने 10 metre air rifle shooting unit को जीता। आईएसएफ आईएसएसएफ का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, जिसका सदर मुकाम जर्मनी में है, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। और ये जो वर्ल्ड कप हुआ है आईएसएसएफ का 2024 का वर्ल्ड कप, ये काहिरा में हुआ है।
और हमारा सही जवाब है दिव्यांश सिंह पनवर, जिन्होंने 10 metre air rifle shooting unit जीता है। अगला सवाल है, हॉकी वीमेंस वर्ल्ड कप का टाइटल किसने जीता है? भारत, पाकिस्तान, नीदरलैंड, जर्मनी। सही जवाब है Netherland. Hockey women's world cup ये जीता है नीदरलैंड ने और रनर रहे यानी दूसरे नंबर पे है भारत। और ये मुकाबला हुआ है मस्कत ओमान में, मस्कत ओमान में। और ये मुकाबला एफ आई एच यानी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के तहत हुआ है। सवाल है, साल 2024 यौम जमहूरिया की तकरीब के मेहमान खुसूसी कौन हैं? चारों ऑप्शन बहुत अहम हैं। इमानुएल मैक्रोन फ्रांस के सदर, जो बाइडन अमेरिका के सदर, अब्दुल फ़त्ताह अल सीसी मिस्री सदर, ऋषि सुनक बरतानिया के वज़ीर आज़म। और सही जवाब है इमानुएल मैक्रोन। इमानुएल मैक्रोन साल 2024 यौम जमहूरिया की तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं। ये फ्रांस के सदर हैं। गुज़िश्ता साल इसी तकरीब के लिए मिस्री सदर अब्दुल फ़त्ताह अल सीसी को बुलाया गया था। इस साल इमानुएल मैक्रोन को बुलाया गया है, जो कि यौम जमहूरिया 2024 तकरीब के मेहमान खुसूसी रहे हैं। फ़्रांस की और एक खूबी ये रही कि साल 2024 की यौम जमहूरिया तकरीब में फ़्रांस के एक फ़ौजी दस्ते ने भी परेड में हिस्सा लिया था। अगला सवाल है, नाम यानी नावाबिस्ता तहरीक का इजलास उन्नीसवां इजलास कहाँ मुनक़िद हुआ? और इसका सही जवाब है कंपाला। नाम का उन्नीसवां इजलास जो मुनक़िद हुआ है वो कंपाला में मुनक़िद हुआ है। नाम के ताल्लुक से तीन बातें general knowledge में याद करना ज़रूरी है। पहला ये, नाम का फुल फॉर्म है नॉन अलाइंड मूवमेंट। ये उस वक्त कायम हुआ था जब दुनिया दो हिस्सों में तकसीम हो गई थी, रशिया और अमेरिका दो ग्रुप में, और बाज़ लोग ममालिक ऐसे थे जो किसी भी ग्रुप में रहना नहीं चाहते थे। उन्होंने एक अलग से एक नावाबिस्ता तहरीक नाम से एक अलग से ब्लॉक बना लिया था जिसको नाम कहा जाता है, तो नॉन अलाइंड मूवमेंट। दूसरी बात, ये कब कायम हुई? ये 1961 में कायम हुआ। तीसरी बात कि अभी मौजूदा 120 ममालिक नाम के रुकन हैं। Current affairs में इसका इजलास का याद रखना ज़रूरी है। ये इजलास हुआ है कंपाला में। कंपाला युगांडा का सदर मुकाम है और युगांडा के जो सदर हैं वो हैं युवेरी मुसेवेनी। युवेरी मुसेवेनी जो कि युगांडा के सदर हैं और साथ ही साथ नाम के भी सदर हैं।
अगला सवाल है, हिंदुस्तान में हर साल पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? और सही जवाब है तेईस जनवरी को। हर साल तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। यहाँ दो तीन बातें अहम हैं जो याद रखना है। पराक्रम दिवस जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस के पैदाइशी दिन को मनाया जाता है और नेताजी सुभाष चंद्र बोस तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को कटक उड़ीसा में पैदा हुए। इन्होंने नारा दिया था जय हिंद का, यानी जय हिंद का जो नारा है वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस का है। और इनकी जो पार्टी है उस पार्टी का नाम है फॉरवर्ड ब्लॉक। ये तीन चार बातें हैं, याद रखना ज़रूरी है। अगला सवाल है, बैडमिंटन में हाल ही में India open 2024 women's single title किसने जीता? India ओपन 2024 ये टाइटल जीता है ताइजू यिंग ने। ताइजू यिंग ने India ओपन 2024 टाइटल जीता है और ये मुकाबला हुआ है केडी जादव इंडोर हॉल नई दिल्ली में। अगला सवाल है, लड़कियों का कौमी दिन हर साल कब मनाया जाता है? लड़कियों का कौमी दिन हर साल मनाया जाता है 24 जनवरी को और इसकी शुरुआत हुई है 2008 से। और लड़कियों की फलाह बहबूद के लिए, बेहतरी के लिए, उनकी तरक्की और हिफाजत के लिए हुकूमत की जानिब से बहुत सारी स्कीमात चलाई जाती हैं, जिसमें अहम स्कीमात हैं सुकन्या समृद्धि योजना, सी बी एस ई उड़ान योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। ये तमाम के तमाम लड़कियों के लिए ही बनाई गई हैं। और लड़कियों का कौमी दिन जो मनाया जाता है वो 24 जनवरी को मनाया जाता है। अगला सवाल है, कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न बाद अज मर्ग दिया गया, यानी उनके मरने के बाद दिया गया, वो किस रियासत के साबिका वज़ीर आला थे? भारत रत्न हमेशा हर इम्तिहान के लिए बहुत अहम है। इस साल पांच अफराद को भारत रत्न का ऐलान किया गया, जिसमें कर्पूरी ठाकुर भी हैं। ये बिहार के वज़ीर आला थे, यानी बिहार के चीफ मिनिस्टर थे। इसके अलावा पी वी नरसिम्हा राव और चौधरी चरण सिंह को भी ये अवार्ड दिया गया, दोनों साबिका वज़ीर आज़म थे। और तीसरे हैं एम एस स्वामीनाथन, जो कि साइंटिस्ट हैं और इन्हें father of India's green revolution भी कहा जाता है। और चौथे हैं लाल कृष्ण आडवाणी, जो कि साबिका सियासतदान हैं। पांचवें हैं कर्पूरी ठाकुर। यानी पांच लोगों को भारत रत्न का ऐलान किया गया है। फिर से मैं नाम गिनवा रहा हूँ पांचों के: कर्पूरी ठाकुर, पी वी नरसिम्हा राव, चौधरी चरण सिंह, एम एस स्वामीनाथन, लाल कृष्ण आडवाणी। इन पांचों को भारत रत्न का ऐलान किया गया। अगला सवाल है, दुनिया की पहली ब्लैक टाइगर सफारी किस हिंदुस्तानी रियासत में कायम होने वाली है? ब्लैक टाइगर सफारी ये कायम होने वाली है उड़ीसा में। उड़ीसा में कहाँ पर? सिम Simlipal tiger reserve, Simlipal tiger reserve या सिमलीपल नेशनल पार्क कहिए, यहाँ पर यह पहली ब्लैक टाइगर सफारी कायम होगी। ये दुनिया की पहली ब्लैक टाइगर सफारी होगी। ये पहली क्यों है? क्योंकि ये दुनिया का पहला मुकाम है, यानी सिमलीपल नेशनल पार्क, जहाँ पर ऐसे शेर रहते हैं जिनके जिस्म पर काले चौड़े पट्टियाँ होती हैं। ये कहीं और नहीं बल्कि यहीं पे पाए जाते हैं, इसलिए ये हमारे लिए बहुत अहम हो जाता है। सवाल था दुनिया की पहली ब्लैक टाइगर सफारी किस रियासत में कायम होने वाली है? उसका जवाब है उड़ीसा। अगला सवाल है, किस मुल्क ने हाल ही में बच्चों के लिए दुनिया का पहला मलेरिया वैक्सीन प्रोग्राम शुरू किया है? दुनिया का पहला मलेरिया वैक्सीन, हर वो काम जो दुनिया का पहला होता है वो current affairs के लिए और general knowledge के लिए बहुत अहम हो जाता है। और सही जवाब है कैमरून। कैमरून दुनिया का पहला ऐसा मुल्क है जिसने बच्चों के लिए मलेरिया वैक्सीन का प्रोग्राम शुरू किया है। आप जानते हैं अफ्रीका में मलेरिया से हर साल लाखों लोग मुतासिर होते हैं, जिससे बचने के लिए कैमरून ने बच्चों के लिए भी वैक्सीन प्रोग्राम शुरू शुरू किया है। कैमरून का सदर मुकाम है याउंडे। याउंडे कैमरून का सदर मुकाम है। अगला सवाल है, यौम जमहूरिया परेड 2024 में किस गैर मुल्की फौजी दस्ते ने हिस्सा लिया? ये बात पहले आ चुकी है। सही जवाब है फ्रांस। फ्रांस के फौजी दस्ते ने 2024 यौम जमहूरिया परेड में हिस्सा लिया। अगला सवाल, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 मेंस सिंगल टाइटल किसने जीता? Australian open 2024 men's single title ये जीता है जेनिक सिन्नर ने। ये इटालियन टेनिस खिलाड़ी हैं और वहीं पर रनर रहे हैं डैनियल मेडवेडेव। डैनियल मेडवेडेव रनर रहे हैं, ये रशिया के खिलाड़ी हैं। और वुमेन सिंगल जीता है अरीना सबा सबालेंका ने। मेन सिंगल जीता है जेनिक सिन्नर और वुमेन सिंगल जीता है एरिना सबालेंका। अगला सवाल है, फिल्म फेयर अवार्ड 2024 में किस फिल्म ने बेहतरीन पॉपुलर फिल्म का अवार्ड जीता है? बेहतरीन पॉपुलर फिल्म अवार्ड ये जीता है ट्वेल्थ फेल। ट्वेल्थ फेल को बेहतरीन पॉपुलर फिल्म का अवार्ड दिया गया है फिल्म फेयर का। ये फिल्म दरअसल एक आईपीएस ऑफिसर मनोज कुमार शर्मा की ज़िंदगी पर मबनी ये फिल्म है। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं विधु विनोद चोपड़ा, जिन्हें बेहतरीन डायरेक्टर का भी अवार्ड दिया गया है ट्वेल्थ फेल फिल्म को। अगला सवाल है, निशा पाहुजा की कौन सी फिल्म को ऑस्कर 2024 के लिए किस ज़ुमरे में नामजद किया गया है? निशा पाहुजा की फिल्म, सही जवाब है to kill a tiger. To kill a tiger Nisha Pahuja की फिल्म को ऑस्कर 2024 के लिए नामजद किया गया था, लेकिन इस फिल्म को अवार्ड नहीं मिला। और ये फिल्म क्योंकि डॉक्यूमेंट्री फिल्म है इसलिए इसको बेस्ट डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में इसको नामजद किया गया था, अवार्ड नहीं मिला और अवार्ड मिला है एक और डॉक्यूमेंट्री फिल्म जिसका नाम है ट्वेंटी डेज इन मैरियोपोल। ये यूक्रेन और रशिया की जंग पर मबनी एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म है ट्वेंटी डेज इन मैरियोपोल। उस फिल्म को बेहतरीन डॉक्यूमेंट्री यानी बेस्ट डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में अवार्ड दिया गया है। अगला सवाल है, फर्स्ट क्लास में फर्स्ट क्लास क्रिकेट में तेज़ तरीन ट्रिपल सेंचुरी बनाने वाले बल्लेबाज कौन हैं? फर्स्ट क्लास क्रिकेट में तेज़ तरीन ट्रिपल सेंचुरी ये बनाया है तन्मय अग्रवाल ने। तन्मय अग्रवाल ये हैदराबाद के लिए खेलते हैं। इन्होंने 160 बॉल में 323 रन बनाए हैं फर्स्ट क्लास क्रिकेट में। ये एक अलग से इनका एक रिकॉर्ड है। Current affairs के इस तरह के मज़ीद वीडियोस के लिए अपने दोस्त अहबाब को मेंबरशिप यानी ARQAM ACADEMY का मेंबरशिप को ज्वाइन होने के लिए राग़िब कीजिए। जितने मेंबर बनेंगे उतने वीडियो बनाने में दिलचस्पी रहेगी, वरना फ्री में जो वीडियोस हैं वो तो यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, मेरे अपने चैनल पर भी अवेलेबल हैं, वो वो भी देख सकते हैं। लेकिन मेंबर्स के लिए ख़ासकर तफसीली वीडियोस इस दफ़ा बनाए जा रहे हैं। एशिया की सबसे बड़ी एविएशन एक्सपो विंग India 2024 कहाँ मुनक़िद हुई? और इसका सही जवाब है हैदराबाद में मुनक़िद हुई, क्योंकि ये एक्सपो एशिया की सबसे बड़ी एक्सपो है जो कि हवाई जहाज़ से मुतालिक होती है और ये हैदराबाद में मुनक़िद हुई है, इसलिए ये हमारे लिए बहुत अहम हो जाती है। हैदराबाद में ये बेगमपेट हवाई अड्डे पर मुनक़िद हुई और इस एक्सपो का नाम दिया गया विंग India 2024। इस तकरीब में दुनिया के 106 ममालिक के 1500 मंदूबीन और 5000 कारोबारी ज़ायरीन ने इसमें शिरकत की। हमारे लिए अहम यह है कि ये जो एक्सपो है वो India में और वो भी हैदराबाद में मुनक़िद हुई। अगला सवाल है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हिंदुस्तान की किस रियासत में health care and life science पर मबनी एक मरकज़ कायम करेगा? और इसका सही जवाब है Telangana. ये मरकज़ जो होगा जिसको सी फोर आई आर कहा गया, यानी centre for fourth industrial revolution, ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कायम करेगा। इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक मरकज़ हिंदुस्तान में कायम कर रहा है और वो भी Telangana में कायम कर रहा है। और इसका जो मरकज़ मौजू होगा वो health care and life science होगा। ऐसे समझिए कि हेल्थ केयर पर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक मरकज़ Telangana में कायम कर रहा है जो centre for fourth industrial revolution का एक मरकज़ होगा। जब बात वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की आई है तो इसके जो सदर हैं वो हैं बॉर्ज बर्नेड और इसका सदर मुकाम स्विट्ज़रलैंड है।
भारत का सबसे तवील पुल यानी ब्रिज कौन सा है? और इसका सही जवाब है अटल सेतु। अटल सेतु भारत का सबसे तवील ब्रिज बन गया है। इस ब्रिज को वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इफ्तिताह किया है। ये जो ब्रिज है मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ेगा और इस ब्रिज का नाम साबिक़ा वज़ीर-ए-आज़म अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है, अटल सेतु नाम से। और अटल सेतु की जो लंबाई है वो इक्कीस अशारिया आठ किलोमीटर है, जिस पर छः लाइन है। तो भारत का सबसे तवील पुल अटल सेतु है। अगला सवाल है, कुंभ मेले के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला गंगा सागर मेला भारत की किस रियासत में मनाया जाता है? सवाल में ही दो general knowledge के क्वेश्चन हैं। पहला ये कि भारत का सबसे बड़ा जो मेला है हिंदू मेला, वो कह वो है कुंभ मेला, और दूसरा जो मेला है वो गंगा सागर मेला है। अब सवाल यह है कि गंगा सागर मेला किस रियासत में मनाया जाता है? और इसका सही जवाब है मगरबी बंगाल। गंगा सागर मेला मगरबी बंगाल में मनाया जाता है। अब ये general knowledge का सवाल है, लेकिन current affairs में इसलिए आया है कि ये इसी साल जनवरी में हुआ है, इसलिए ये हमारे लिए अहम है। ये जो गंगा सागर मेला है ये मगरबी बंगाल के जनूबी परगना ज़िले में होता है और यहाँ पर भी सागर द्वीप एक मुकाम है बंगाल के साहिल पर, वहाँ पर ये मेला मुनक़िद होता है। सागर द्वीप वो जगह है जहाँ पर दरियाए गंगा खलीज बंगाल से जाकर मिलती है और यहाँ पर कपिल मुनि के मंदिर में पूजा की जाती है। चार पांच चीज़ें यहाँ पर आपको मिल गई हैं, उसको आप तरतीब से याद रख लें। एक तो है सबसे बड़ा मेला कुंभ मेला, दूसरा है सबसे दूसरा बड़ा मेला गंगा सागर मेला। गंगा सागर मेला मगरबी बंगाल के जनूबी परगना में होता है। और चौथी बात, ये बंगाल के साहिल सागर द्वीप में होता है। पांचवी बात, सागर द्वीप वो मुकाम है जहाँ पर दरियाए गंगा जाकर खलीज बंगाल में मिलती है। और पांच छठी बात कि यहाँ पर यानी गंगा सागर मेले में कपिल मुनि के मंदिर में पूजा की जाती है। ये तरतीब आप लिख लें। अगर आपको लिखने में दुश्वारी हो रही है तो मैं ये स्लाइड्स हमारे Telegram Channel पर रख दूंगा, आप वहाँ से भी आप ले सकते हैं, लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। उस टेलीग्राम का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा, वहाँ से भी आप ले सकते हैं। अगला सवाल है, सत्ताईसवां नेशनल यूथ फेस्टिवल किस शहर में मुनक़िद किया जाएगा? सत्ताईसवां नेशनल यूथ फेस्टिवल, और ये मुनक़िद होगा नासिक, होगा नहीं, हो चुका है नासिक में। और ये 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद के यौम पैदाइश पर ये यूथ फेस्टिवल मनाया जाता है। 12 जनवरी को ही नेशनल यौम नौजवान यूथ डे भी मनाया जाता है। दो तीन चीज़ें आपको मिल गई यहाँ पर। पहला ये कि 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद का यौम पैदाइश है, जिसको हम कौमी यौम नौजवान के तौर पर मनाया जाता है। इस साल सत्ताईसवां नेशनल यूथ फेस्टिवल ये नासिक शहर में मनाया गया है।
अगला सवाल है, किस टाइगर रिजर्व को हिंदुस्तान के पहले डार्क स्काई पार्क का खिताब मिला है? भारत का हर वो काम जो पहले होता है वो हमारे लिए general knowledge और current affairs के एतबार से बहुत अहम हो जाता है। यहाँ पर एक टाइगर रिजर्व को हिंदुस्तान का पहला डार्क स्काई पार्क का खिताब मिला है, तो इसका सही जवाब है Pench tiger reserve. Pench tiger reserve को पहला डार्क स्काई पार्क का खिताब मिला है। ये पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में है। कभी-कभी सवाल टाइगर रिजर्व के ताल्लुक से पूछ लेता है कि वो किस रियासत में है, तो उसका सही जवाब है महाराष्ट्र में। और ये हिंदुस्तान का पहला और एशिया का पांचवा टाइगर रिजर्व बन गया है जिसको डार्क स्काई पार्क का खिताब दिया गया है। अगला सवाल है, हाल ही में भारत के किस शहर में बैनुल अक़वामी ऊँट फेस्टिवल शुरू हुआ है? ऊँट फेस्टिवल हर साल होता है, इस साल भी हुआ है। इस साल ये फेस्टिवल कहाँ हुआ है? सही जवाब है बीकानेर, राजस्थान में है। जाहिर सी बात है ऊँट भारत में ज़्यादातर, अ, राजस्थान में ही होते हैं, तो ये फेस्टिवल भी राजस्थान में हुआ, राजस्थान में बीकानेर शहर में हुआ है। अगला सवाल है, बेहतरीन फीफा मेंस प्लेयर का अवार्ड किसको दिया गया? फीफा मेंस प्लेयर, इसका सही जवाब है लियोनेल मेसी। इस साल का तो बेहतरीन फीफा मेंस प्लेयर का अवार्ड दिया गया है वो लियोनेल मेसी का, मेसी को दिया गया है। ये अवार्ड्स के नाम बदलते रहते हैं, जिस साल आप याद कर रहे हैं उसी साल का आप याद कर लें, फिर अगले साल का कोई और होगा, इससे उससे कंफ्यूज ना हो। अगला सवाल है, हिंदुस्तान की पहली शमसी तवानाई से चलने वाली कश्ती किस दरिया में चलाई जाएगी? हिंदुस्तान की पहली शमसी तवानाई, मैंने आपसे पहले भी कहा है, हिंदुस्तान का हर वो काम जो पहले होता है वो general knowledge और current affairs के लिए बहुत अहम हो जाता है। तो यहाँ पर पहली शमसी तवानाई से चलने वाली कश्ती सरायू नदी में चलाई जाएगी, सरायू रिवर में ये कश्ती चलाई जाएगी। अब कोशिश करें कि सरा-, सरायू रिवर के ताल्लुक से आप जितना कुछ जानते हैं वो कमेंट में लिख दें, चाहे तो आप गूगल की भी मदद ले सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा, एक तो ये कि उस ताल्लुक से आपको मालूमात होंगी, दूसरी ये कि जो चीज़ आप लिख देते हैं वो आपको बहुत देर तक आपके जहन में रह जाती है। इसलिए कोशिश करें कि लिखें, कॉपी पेस्ट ना करें, बल्कि गूगल से मदद लें या कहीं और से मदद लें और उसको कमेंट में लिख दें कि सरायू रिवर के बारे में और आप क्या-क्या जानते हैं, यानी ये किस शहर से निकलती है, इसके किनारे कौन कौन से शहर हैं, कौन से, अम, कौन सी रियासत में है, जो कुछ आप इसके ताल्लुक से जानते हैं वो आप कमेंट में लिख दें।
अगला सवाल है, खबरों में रहने वाले पनामा नहर किन दो समंदरों को मिलाती है? पनामा नहर का जिक्र हाल ही में ख़बरों में बहुत ज़्यादा रहा है क्योंकि इस नहर के किनारे लाखों साल पुराने एक जंगल की दरियाफ्त हुई है, इसलिए ये ख़बरों में रहा। और ये जो नहर है ये बहर ओक़ियानूस और बहरुल काहल दोनों समंदरों को मिलाने का काम करती है। अगला सवाल है, किस मुल्क ने यूक्रेन पर आलमी अमन इजलास की मेज़बानी की? Current affairs का ये फेवरेट टॉपिक है यूक्रेन। जब से ये जंग शुरू हुई है यूक्रेन की, ये current affairs के लिए बहुत अहम हुआ है कि यूक्रेन और रशिया के बारे में जो जो चीज़ें आपको कहीं पर भी मिलें उसको नोट कर लें, चाहे वो जंग के मुताल्लिक़ हो, इजलास के मुताल्लिक़ हो, उनके सदूर के मुताल्लिक़ हो या उनके सदर मुकाम के मुताल्लिक़ हो। यूक्रेन की जंग जब से चली है ये current affairs में हमेशा हेडिंग में रहा है। तो एक मुल्क ने आलमी अमन इजलास मुनक़िद किया था यूक्रेन पर, और वो वो मुल्क है स्विट्ज़रलैंड। स्विट्ज़रलैंड ने यूक्रेन पर आलमी अमन इजलास का इनेकाद अमल में लाया था। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्त अहबाब को ARQAM ACADEMY चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए कहें। बहुत बहुत शुक्रिया।
CISF यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की पहली खातून डायरेक्टर जनरल के तौर पर किसका तकर्रुर किया गया? यहाँ पर तीन चार बातें अहम हैं जो आपको याद रखनी है। पहला है CISF का फुल फॉर्म यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, और दूसरी बात इसका जो क़याम अमल में आया है वो उन्नीस सौ उनसत्तर में है यानी 1969। CISF के अहम काम जो होते हैं वो है अहम मकामात की निगरानी करना, सरकारी इमारतों की, तारीख़ी मकामात की, दिल्ली मेट्रो की और हवाई अड्डों की निगरानी CISF के अंडर में होती है। और ये जो इदारा है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की निगरानी में ये इदारा काम करता है। तो CISF आमतौर पर मेल डोमिनेटेड इदारा है, लेकिन ये पहली बार ऐसा हुआ है कि वहाँ पर एक ख़ातून को डायरेक्टर जनरल के तौर पर तकर्रुर किया गया है और उस ख़ातून का नाम है नैना सिंह। नैना सिंह CISF की पहली खातून डायरेक्टर जनरल बनी है। अगला सवाल है, वीर बाल दिवस हर साल 26 दिसंबर को किस सिख गुरु के चार बेटों की शहादत की याद में मनाया जाता है? और इसका सही जवाब है गुरु गोबिंद सिंह। यानी वीर बाल दिवस जो हर साल 26 दिसंबर को मनाया जाता है वो गुरु गोबिंद सिंह के चार बेटों की शहादत में, शहादत की याद में मनाया जाता है। गुरु गोबिंद सिंह कौन थे? गुरु गोबिंद सिंह ये सिखों के दसवें और आखिरी गुरु थे। इनके चार लड़के थे। पहला है जोरावर सिंह, दूसरा फतेह सिंह, तीसरे हैं जय सिंह, चौथे हैं कुलवंत, कुलवंत सिंह। ये चार बेटों की शहादत की याद में वीर बाल दिवस हर साल 26 दिसंबर को मनाया जाता है। ये इन चारों बेटों ने औरंगजेब, औरंगजेब के ख़िलाफ़ जंग में हिस्सा लिया था।
अगला सवाल है 2024 के खेलो India यूथ गेम्स में पहली बार कौन सा खेल मुतारिफ़ किया गया? यानी 2024 में जो खेलो India यूथ गेम हुआ है उसमें पहली बार एक खेल का तारुफ किया गया है, वो खेल है स्क्वैश। स्क्वैश को 2024 के खेलो India यूथ गेम में शामिल किया गया है। ये 2024 खेलो India यूथ गेम ये सिक्स्थ एडिशन था और ये 19 जनवरी ता 31 जनवरी 2024 को ये गेम्स मुनक़िद हुए और इसका मुकाम था तमिलनाडु, यानी तमिलनाडु रियासत में ये खेल मुनक़िद हुए। तमिलनाडु में भी चार शहर चेन्नई, त्रिची, मदुराई और कोयम्बतूर में ये खेल मुनक़िद हुए। तो सही जवाब है स्क्वैश। स्क्वैश को 2024 के खेलो India यूथ गेम्स में पहली बार शामिल किया गया। अगला सवाल है, हिंदुस्तान ने अपनी करेंसी के आलमी इस्तेमाल को फ़रोग़ देने के इक़दाम के तौर पर ख़ाम तेल की ख़रीदारी के लिए किस मुल्क को रुपये में अदायगी की? यानी तेल का जो तेल यानी पेट्रोलियम का जो हमारे पास दरामद होता है उसके बदल के तौर पर जो रकम दी जाती है आमतौर पर डॉलर में दी जाती है, लेकिन हाल ही में हिंदुस्तान ने अपनी करेंसी यानी रुपये को तेल की ख़रीदारी के लिए इस्तेमाल किया है और वो मुल्क है यूएई यानी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ जो तेल की ख़रीदारी हुई है वो रुपये में हुई है। अगला सवाल है, इस मादा चीता का क्या नाम है जिसने हाल ही में मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में तीन बच्चों को जन्म दिया है? ये बहुत अहम सवाल बन जाता है। जब कभी चीता का जिक्र आएगा तो ज़रूर कूनो नेशनल पार्क का भी जिक्र आएगा। कूनो नेशनल पार्क के ताल्लुक से भी सवाल बन सकता है कि वो कहाँ पर कायम है, तो उसका जवाब होगा मध्य प्रदेश में। यहाँ पर चीता को रखा गया है और जिस चीता ने तीन बच्चों को जन्म दिया है उस चीता का नाम है आशा और ये नाम वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने उस चीता को दिया है। तो सही जवाब है आशा। आशा ने पहले हाल ही में मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में तीन बच्चों को जन्म दिया है। अगला सवाल है, हाल ही में रिलीज़ होने वाली किताब वाई भारत मैटर्स के मुसन्निफ़ कौन है? वाई भारत मैटर्स के मुसन्निफ़ हैं जयशंकर, एस जयशंकर। ये एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं। इन्होंने इस किताब में पिछले दहे में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में हिंदुस्तान की जो कामयाबियाँ हुई हैं उसका इसमें जिक्र किया है। अगला अगला सवाल है, हिंदुस्तान और किस मुल्क ने अपनी एक सौ सैंतालीस साल तारीख़ में अब तक का सबसे छोटा टेस्ट खेला है जो 107 ओवर्स यानी 642 गेंदों में ख़त्म हो गया। ये अब तक का सबसे छोटा टेस्ट खेला गया है दो मुल्कों के दरमियान में, एक है हिंदुस्तान और दूसरा है साउथ अफ्रीका यानी जनूबी अफ्रीका।
इस मैच में भारत फातेह रहा है। अगला सवाल है, आलमी यौम हिंदी 2024 हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? आलमी यौम हिंदी ना वर्ल्ड हिंदी डे ये मनाया जाता है 10 जनवरी को। 10 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन 1975 में एक पहली आलमी कॉन्फ्रेंस नागपुर में हुई थी। उस कॉन्फ्रेंस की यादगार में हर साल 10 जनवरी को आलमी यौम हिंदी मनाया जाता है। अगला सवाल है, भारत की पहली आबदोज़ सयाहत किस रियासत में शुरू की जाएगी? पहली आबदोज़ सयाहत यानी first submarine tourism, first submarine tourism ये जो है ये गुजरात में शुरू की जाएगी। और मुकाम कहाँ पर होगा? मुकाम होगा द्वारका शहर के साहिल पर, बेट द्वारका नामी छोटे से जजीरे पर। यहाँ पर एक सबमरीन के अंदर टूरिज़्म का, टूरिज़्म की शुरुआत की गई है। अगला सवाल है, कौन सा मुल्क साल 2024 जुलाई में, जुलाई 2024 में यूनेस्को की आलमी सकाफती विरसा कमेटी की सरबराही करेगा? यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की सरबराही करने वाला मुल्क कौन सा है 2024 का? और यह मुल्क है Bharat. Bharat UNESCO world heritage committee 2024 की सरबराही करेगा। ये पहली दफ़ा है जो भारत इस कमेटी की सरबराही कर रहा है। और ये जो कमेटी की मीटिंग होने वाली है वो 21 जुलाई ता 31 जुलाई नई दिल्ली में होने वाली है।